नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel tech boy Mukesh में। दोस्तों आज के वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट और काफ़ी ज़्यादा यूजफुल होने वाले है, क्योंकि आज के वीडियो में फाइनली मैं आपको बताने वाला हूं कि आप लोग अपने realme c33 के फ़ोन में किसी भी ऐप को लॉक कैसे करेंगे। दोस्तों आपको realme c33 के फ़ोन में ये फीचर नहीं मिलता है, क्योंकि ये फीचर दिया ही नहीं है, इसलिए आपको प्ले स्टोर ओपन करना है और ये एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना है जिसका नाम है लॉकिट। लॉकिट एप्लीकेशन के द्वारा किसी भी ऐप को लॉक कर सकते हैं। लॉकिट आप लिख कर सर्च करेंगे, L O C K I T आप सर्च करेंगे, ये एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेंगे और ओपन करेंगे, इसको सारी परमिशन आप लोग अलाउ कर देंगे। इसके बाद अपना कोई भी एक पैटर्न यहाँ पे बनाना चाहते हैं, पैटर्न बना लेंगे, वरना नीचे स्विच टू पिन पर क्लिक करके पिन बना लेंगे। तो हम यहाँ पे पैटर्न बना रहे हैं, दो बार पैटर्न इंटर करेंगे। इसके बाद यहाँ पे क्वेश्चन है, यहाँ पे जैसे यहाँ पे कोई भी एक सिक्योरिटी क्वेश्चन आप लोग पहले सेलेक्ट कर लेंगे और नीचे इसका आंसर कुछ भी आप लोग लिख दीजिए, app lock लिख दीजिए यहाँ पे या कुछ भी लिख दीजिए। अब इसके बाद यहाँ आप देख सकते हैं डन का ऑप्शन मिलता है, डन के ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। डन के ऑप्शन पे जैसे ही आप लोग क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद नया पेज ओपन होगा और यहाँ पे डिफ़ॉल्ट रूम में अगर एप्लीकेशन सेलेक्ट है तो इनको अनसेलेक्ट कर दीजिए और नीचे प्रोटेक्ट एनीवे के ऑप्शन पर क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस आपको देखने को मिलता है, app lock का ऑप्शन, app lock के ऑप्शन पे आप लोग क्लिक करेंगे, ओके के ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। अब इसके बाद यहाँ पे कुछ ऐसा इंटरफेस मिलेगा, लॉकेट का ऑप्शन है, इस पर आपको क्लिक करना और इसको अलाउ कर देना है। इसके बाद आपको बैक आ जाना है। बैक आने के बाद यहाँ पे फिर से app lock पर क्लिक करना है। अगर फिर से परमिशन मांगी जाएगी तो आपको परमिशन दे देना है। तो यहाँ पे सभी एप्लीकेशन की लिस्ट आ चुकी है, जिस भी ऐप को लॉक करना चाहते हैं यहाँ से कर सकते हैं। चलिए हम क्लिक करते हैं किसी भी ऐप को लॉक करने के लिए पहले। तो क्लिक कर जैसे ही आप लोग करेंगे तो फर्स्ट टाइम यहाँ पे परमिशन देना पड़ेगा। इसके बाद यहाँ पे परमिट का ऑप्शन है, इस पर हम क्लिक करते हैं। यहाँ पे नीचे आएंगे, लॉकेट है, लॉकेट पर क्लिक करके इसको हम ऑन कर देंगे। अब यहाँ पे बैक आ जाएंगे। बैक आने के बाद यहाँ पे फिर से setting का ऑप्शन दिखा रहा है, setting के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे नीचे आएंगे, लॉकेट एप्लीकेशन जहाँ कहीं भी है इसको ऑन कर देंगे। बैक आएंगे, परमिट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और इसके बाद यहाँ पे इंस्टॉल सर्विस पर क्लिक करेंगे और लॉकेट पर क्लिक करके इसको हम ऑन कर देंगे, अलाउ कर देंगे। इसके बाद हम लोग बैक आ जाएंगे। बैक आने के बाद अब किसी भी ऐप को वन क्लिक में लॉक कर सकते हैं। फेसबुक लॉक हो चुका है, व्हाट्सअप लॉक हो चुका है, देख सकते हैं। अगर फेसबुक को ओपन करते हैं तो यहाँ आप देख सकते हैं पैटर्न मांग रहा है। वीडियो इंपॉर्टेंट लगे तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना दोस्तों बिल्कुल ना भूलें।